चलो अभी स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। लास्ट लेक्चर में हमने ये देखा था कि सी लैंग्वेज कहाँ बनी थी, किसने बनाई थी और भी उसके बारे में बहुत सारी हमने बेसिक चीज़ें समझी थी। अभी हमें और आगे चलना है, आगे बात करना है जो सॉफ्टवेयर हमने डाउनलोड किया था कोड ब्लॉक्स नाम का, उसको डाउनलोड कैसे करते हैं एक बार मैं आपको दिखाऊंगा कि हमारा जो सॉफ्टवेयर है कोड ब्लॉक्स, उसको डाउनलोड करने की प्रोसेस भी वैसे मैंने आप लोगों को बताई भी थी कि उसको डाउनलोड कैसे करना है। एक बार दिखा देता हूँ। डाउनलोड कोड ब्लॉक्स, यहाँ इतना सर्च कर दो, तुरंत यहाँ पे पहली वेबसाइट आएगी, उस पर क्लिक करो, डाउनलोड द बाइनरी रिलीज, और यहाँ पे विंडोज़ एक्सपी और ये वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करो और यहाँ पे ये फोर्थ वाला आपको डाउनलोड करना है। मैंने बताया फोर्थ वाला ही करना, नहीं तो ये करोगे तो अलग से कंपाइलर डाउनलोड करना पड़ेगा, उस चक्कर में मत पड़ना, फोर्थ वाला डाउनलोड कर लो बस। अब डाउनलोड कर लेने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि ये सॉफ्टवेयर यहाँ ऐसा दिखाई देता है। ये देखो, ये मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये सॉफ्टवेयर है कोड ब्लॉक्स। मेरे पास टर्बो सी सॉफ्टवेयर भी है, ये भी आगे सिखाऊंगा कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे चलाना है। और डेव सी प्लस प्लस, ये देखो ये भी दिख रहा है मुझे यहाँ पे, ये भी है। सब सॉफ्टवेयर कैसे, वी एस कोड भी है मेरे पास, लेकिन अभी मैं इसको यूज़ करूंगा। ये 20.03 वर्जन है, हो सकता है कि आपके पास कोई पुराना वर्जन हो तो भी चलेगा, कोई भी वर्जन रहेगा उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इस तरीके से ये ओपन होगा सॉफ्टवेयर। यहाँ पे देखो एक ऑप्शन है फाइल, और यहाँ पे एक ऑप्शन है न्यू फाइल, और यहाँ पे एक ऑप्शन है एम्प्टी फाइल। जब आप कभी भी कहीं भी नोट जाते हो तो इसी तरीके से न्यू करके ही शुरू करते हो। आ, कोई लेटर लिखना है, कुछ भी करना है, अगर आप जनरल माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को भी ओपन करते हो तो ऐसे ही करते हो। यहाँ पे ये कर दिया सिलेक्ट, अब आ गया है। अब अपने को प्रोग्राम यहाँ लिखना है, क्या लिखना है एक एक स्टेप आपको समझनी है। ऐसा समझ लो कि आपको कोडिंग बिल्कुल भी नहीं आती, आज तक आपने कभी कुछ पढ़ा नहीं है, डायरेक्ट पहली बार मैं प्रोग्राम बनाना सिखा रहा हूं इसी तरीके से। तो ये आज का लेक्चर और यूट्यूब पे होगा, इसके बाद से हमारा लेक्चर डायरेक्टली ऐप के ऊपर होगा। मैंने ऐप की सारी प्रोसेस बताई है पिछले लेक्चर में। Web dot CoDing SeekHo dot in इस वेबसाइट पे भी जाके आप कर सकते हो। बच्चों को ऐड कर रहे हैं, कुछ बच्चे बच गए हैं, जो बच गए हैं उनके लिए माइक्रोसॉफ्ट टीम्स नाम का ऐप उन्हें डाउनलोड करना है, जब तक दो चार दिन ऐड नहीं होते तब तक। उसके बाद मैं लिंक उसकी शेयर करूंगा ग्रुप के ऊपर, वो उस पर क्लिक करेंगे, वो डायरेक्ट ज्वाइन हो जाएंगे। जो ऐप के ऊपर है वो ऐप के ऊपर तो डायरेक्ट होगा, उसे किसी लिंक पे क्लिक नहीं करना है। जब सवा पाँच बजेंगे अपने आप एक नोटिफिकेशन आएगा, क्लिक कर दो, डायरेक्ट चालू हो जाएगा मोबाइल पे, या तो आप डायरेक्टली ब्राउजर पे जाके कर सकते हो। तो उनके लिए कोई टेंशन नहीं है जो लोग ऐप पे नहीं है। जैसे जो स्टूडेंट्स को फ्री वाले हैं, उनको डायरेक्टली माइक्रोसॉफ्ट टीम से ही ज्वाइन करना है। उनके ग्रुप पे लिंक आ जाया करेगी, वहाँ से वो डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं, तो उसका भी कोई टेंशन नहीं। बाकी आप वहाँ से रिकॉर्डेड की आदत लेकिन डालो मत। ये एक ऐसी आदत है, शुरुआत में हमें ऐसा लगता है कि हम बड़े आसानी से बाद में कर लेंगे, लेकिन मन नहीं करता जब थोड़े लेक्चर्स हो जाते हैं। आप खुद सोच के देखो, आज तक आपने अपने लाइफ में कितने पढ़ाई के वीडियो एक एक घंटे के देखे हैं इससे पहले? एक एक घंटे के आप बैठ बैठ के डेली एक एक दो दो घंटे के रिकॉर्डेड, मैं बोल रहा हूँ, लाइव नहीं बोल रहा हूँ, लाइव तो आदमी कर लेता है, रिकॉर्डेड नहीं करते। जब ज्यादा हो जाता है बोर होने लगता है, वही बच्चे फिर बोलते हैं एक काम करो हमें सर नई बैच में ऐड कर लो, पुरानी में हमको नहीं जम रहा है। तो अभी प्लेटफॉर्म फीस, जीएसटी सारे चार्जेस मुझे वहां लग चुके हैं। जब आप नई बैच में ऐड करोगे तो वहां पे अलग से पे करने पड़ेंगे, तो नुकसान मेरा होता है उसमें। तो एक ये प्रॉब्लम है, ठीक है, नुकसान की बात ही नहीं है, बात यह है कि आपके नुकसान की बात है। इसीलिए सीरियसली अगर आपने डेली समय दिया तो एक ही घंटा डेली देना है, इससे ज्यादा कोई समय देने की जरूरत नहीं। एक घंटा आपके प्रैक्टिस के लिए बहुत है। अगर एक अच्छा प्रोग्रामर बनना है, अच्छी जगह पे पहुंचना है, तो मुझे नहीं लगता बहुत टाइम लगता है, बस इतना ही समय बहुत है। बहुत लोग बोलते हैं बहुत पढ़ना पड़ता है, कुछ नहीं, अभी आपको समझेगा। तीन दिन के बाद मुझे बताना जो आप प्रोग्राम बना पा रहे हो, क्या आप इतने साल में कितनी बार बना पाए, मुझे ये बताना। खाली तीन दिन बोल रहा हूं मैं, आगे के जो तीन दिन होंगे हमारे, इतना सिंपल सा है। अभी दिखाता हूँ, फाइल न्यू और यहाँ पे एम्प्टी फाइल हमें दिखाई दे रही है। लेकिन अगर मैंने यहाँ प्रोग्राम मान लो टाइप भी कर दिया, तो ये कैसे पता चलेगा इस सॉफ्टवेयर को कि मैंने सी लैंग्वेज का प्रोग्राम लिखा है? इस सॉफ्टवेयर को नहीं पता सी लैंग्वेज का प्रोग्राम है। क्यों? क्योंकि इस सॉफ्टवेयर के अंदर आप सी प्लस प्लस के भी कर सकते हो, जावा के भी कर सकते हो, पाइथन, कितने लैंग्वेज के कर सकते हो दिखाता हूँ, रुको, लिस्ट है यहाँ पे, प्लेन टेक्स्ट लिखा है, इस पर क्लिक करता हूँ, अरे इतने सारे, एडा लैंग्वेज है, सी एस एस है, C, C plus plus, Caml, Fortran seventy seven, Fortran दोनों, गेम मंकी, स्क्रिप्ट, ये देखो सारी languages, Java, JavaScript, LaTeX, Lisp, ये सारी लैंग्वेजेस हैं, देख लो, Pascal, Perl, Python, Ruby, Smalltalk, SQL, आप देखो ना कितनी सारे हैं। लेकिन ये रन हो जाएंगे इनके प्रोग्राम लिखने पे, ऐसा नहीं, सबका कंपाइलर डाउनलोड करना पड़ता है, सेटिंग करनी पड़ती है बहुत सारी। हाँ, लेकिन जब आप इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करते हो तो सी और सी प्लस प्लस का कंपाइलर इनबिल्ट आ जाता है। ये एक अच्छी चीज है हमारे लिए। तो इसके लिए मतलब इस सॉफ्टवेयर में सी, सी प्लस प्लस ही हम करने वाले हैं और कोई नहीं। तो अब इस सॉफ्टवेयर को कैसे पता चलेगा आप सी के कर रहे हो सी प्लस प्लस के? इसीलिए जब फाइल को सेव करोगे ना, डॉट सी एक्सटेंशन देना पड़ेगा, इससे ये पता चलेगा कि सी का प्रोग्राम है।
डॉट सी पी पी दोगे तो पता चलेगा सी प्लस प्लस का है। डॉट जावा दोगे तो पता चलेगा जावा का है। डॉट पी वाई दोगे तो पता चलेगा पाइथन का है। डॉट जे एस दोगे तो पता चलेगा जावा स्क्रिप्ट का है। ऐसे अलग अलग एक्सटेंशंस होते हैं। जैसे आप एम पी थ्री फ़ाइल चलाते हो तो डॉट एम पी थ्री होता है, इमेज देखते हो तो dot J P G, P N G, अलग अलग एक्सटेंशंस होते हैं, अलग अलग सॉफ्टवेयर्स होते हैं उन्हें चलाने के लिए। मैं ना पहला प्रोग्राम डेस्कटॉप पे ही रखने वाला हूँ, मतलब मुझे डेस्कटॉप, ये आपको दोनों चीज़ें मुझे दिखानी पड़ेगी ताकि बेटर आपकी अंडरस्टैंडिंग हो और आपको बहुत आसानी से चीज़ें समझ में आए। ये देखो, मैं प्रोग्राम यहाँ पे टाइप करूंगा। प्रोग्राम में लेकिन लिखते क्या है, सवाल ये है, शुरुआत कहाँ से की जाती है। देखो सी, सी प्लस प्लस, जावा, तीन ऐसी स्टार्टिंग की लैंग्वेजेस। यहाँ पे ना आपको एक वर्ड लिखना पड़ता है, उस वर्ड का नाम है मेन। उसके आगे लगाना पड़ता है दो ब्रैकेट। किसी भी वर्ड के आगे दो ब्रैकेट्स अगर लग गए तो उसको फंक्शन कहा जाता है, जो मैं बाद में पढ़ाने वाला हूं। अभी अगर फंक्शन बताऊंगा कुछ समझेगा नहीं। हाँ ठीक है, दो ब्रैकेट्स लगा दिए। अब मैं ये बोल रहा हूं कि मैं मेन फंक्शन को स्टार्ट करना चाहता हूं, इसीलिए स्टार्टिंग करली ब्रैकेट और क्लोजिंग करली ब्रैकेट्स, क्लोज करने के लिए। ये मेन के अंदर आप लिखोगे जो लिखोगे, मतलब मैंने एक घर बना दिया है, देख लो ये घर की तरह है। फंक्शन एक घर होता है, उस घर के अंदर कितने भी मेंबर्स आप, मतलब कितनी भी लाइंस लिख सकते हो। तो ये मेन फंक्शन, आप चाहो तो आपका नाम अगर अतुल है तो अतुल लिखो, उसके आगे दो ब्रैकेट्स लगाओ और करली ब्रैकेट्स लगा दो, आपने अतुल नाम का फंक्शन बना दिया। आपने अमित नाम का फंक्शन, लेकिन कंपाइलर को सिखाया गया है जाओ मेन फंक्शन को ढूंढो, तो आपके अतुल को नहीं ढूंढेगा, इसीलिए अतुल मत लिखो। हाँ, लेकिन अगर आप बोलोगे अतुल को ढूंढो तो अतुल की भी लाइन चलाएगा, मैं ये बाद में पढ़ाऊंगा फंक्शन, तब आप बोलोगे हाँ अब समझ में आया क्या है। तो मेन ही बनाओ, क्योंकि मेन के अंदर की लाइंस को चलाने को कंपाइलर को सिखाया गया है। वो डायरेक्ट आता है मेन को देखता है हाँ मेन मिला। और एक रूल और है सी लैंग्वेज में, हर लाइन को खत्म करने से स, खर, मतलब जब कर, करना होता है तो सेमी कोलन लगाना पड़ता है। आप बोलोगे यहाँ पे भी लगा दो फिर, नहीं, मेन को खत्म नहीं करना, मेन को तो स्टार्ट करना है। करली सेमी कोलन रिप्रेजेंट करता है उस लाइन को एंड करना, तो ये फंक्शन यहीं खत्म हो जाएगा, तो फिर ये करली ब्रैकेट क्यों लगाए हो, एरर आ जाएगी तुरंत। इसलिए यहाँ सेमी कोलन कभी मत लगाना जब आप किसी फंक्शन को बनाते हो। अब मैं फंक्शन वर्ड बोल रहा हूं, मैं टेक्निकल वर्ड्स यूज नहीं करता पहले एक हफ्ते तक, समझेगा ही नहीं। मैं बोलूंगा this is the function and pre defined function and ऐसा बोलने लगूंगा, आपको कुछ समझेगा नहीं। आपको उस शब्द के बारे में पता ही नहीं है जो शब्द मैं यूज कर रहा हूं, तो फायदा क्या है उसका।
और यही गलतियाँ ज्यादातर टीचर्स कर देते हैं। ऐसे शब्द बोलेंगे आपको उस शब्द के बारे में पता नहीं होता, इसलिए प्रॉब्लम होती है और आप कोडिंग सीख नहीं पाते। इसीलिए एकदम आसान शब्दों में मैं कहूंगा कि मेन इस वर्ड के आगे दो ब्रैकेट्स लगाओ, curly bracket start, curly bracket close, program खत्म। लेकिन अभी तक मैंने सेव क्यों नहीं किया इसे? कर लेता हूं, पहले तो यही करना चाहिए, मैं बाद में कर रहा हूं, मेरी गलती है, मुझे पहले ही करना चाहिए था। ठीक है, डेस्कटॉप पे मैं आया, ये देखो डेस्कटॉप सेलेक्ट किया। सेव करना तो कैसे करते हैं वो भी बता ही रहा हूँ, नहीं पता है तो आपको। यहाँ पे मैं इसका नाम रख देता हूँ फर्स्ट डॉट सी, पहला प्रोग्राम बना रहा हूँ तो मैं उसका नाम फाइल का फर्स्ट रखना चाहता हूँ, डॉट सी। ये एक्सटेंशन बहुत ज़रूरी है। यही आपकी सबसे पहली गलती होती है जब आप पहली बार कोडिंग करने की शुरुआत करते हो तो आप यही एक्सटेंशन नहीं। बहुत सारे बच्चे मुझे प्रोग्राम भेजते हैं, सर ये देखो एरर आ रही नहीं हो रहा है, तो मैं सबसे पहले फाइल नेम चेक करता हूँ, तुरंत बोलता हूँ डॉट सी पी पी क्यों लिखे हो। टर्बो सी में ना डायरेक्ट डॉट सी पी पी वाली ही फाइल बनती है, इसीलिए। और बच्चे सेव वगैरह नहीं करते, ध्यान नहीं होता उनका, प्रोग्राम करने लगते हैं कंपाइल, अरे क्यों नहीं हो रहा, अरे आप डॉट सी पी पी के प्रोग्राम लिख कहाँ रहे हो, आप तो सी के लिख रहे हो और आपका एक्सटेंशन डॉट सी पी पी है, इसलिए प्रॉब्लम हो रही है। ये ज्यादातर बच्चों के साथ होता है, मुझे मैसेज भी आते हैं, फोटो में देखता हूँ ना, उसमें वही गलती होती है। तो ये गलती नहीं करनी है। तो डॉट सी दे दिया, हाँ बन गई फाइल, हाँ बन तो गई है। क्या नोटपैड में इसे ओपन करें? करता हूँ। डबल क्लिक किया, हो गया, नोटपैड में ओपन हो गया। Notepad automatically saves your progress, your content will be available next time you on notepad. अच्छा, मतलब अभी सेव भी करता है, अगर मैंने कुछ चेंजेस कर दिया और क्लोज भी कर दिया अगर, तो अगर इसको ओपन करूं, नहीं, मेरा ऑलरेडी दूसरी जगह ओपन है ना, इसके लिए रुको, हाँ है, अच्छा है, मैंने उस फाइल को ओपन किया, मतलब ये पुराना वाला भी रखेगा, ठीक है जाने दो। ये अभी नोटपैड का नया फीचर है, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। हाँ ये शायद कल हमने किया था, इसको भी हटा देता हूँ। दिख रही मुझे फाइल, जब कंपाइल करूंगा ना एक नई फाइल बन जाएगी, अभी यहीं बनेगी, मैं वहीं पे दिखाऊंगा डेस्कटॉप पे एक और नई बनेगी, वही कंपाइलर बनाता है, अभी दिखाऊंगा आपको। अच्छा दबा दूं क्या, डायरेक्ट कंपाइल कर दूं? हाँ इन्होंने कंपाइल बटन नहीं दिया इस सॉफ्टवेयर ने, क्या बटन दिया? बिल्ड। बिल्ड मतलब ही कंपाइल। इस सॉफ्टवेयर में बटन का नाम है बिल्ड। एक काम करता हूं, और कौन सा सॉफ्टवेयर है मेरे पास, Dev C plus plus open करता हूं, देखते हैं यहाँ पे बिल्ड नाम है क्या। एग्जीक्यूट बटन पे क्लिक किया, यहाँ कंपाइल नाम है, बिल्ड बटन नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे कंपाइल बटन है। अभी तो कुछ दिख नहीं रहा है क्योंकि मैंने प्रोग्राम बनाया कहाँ।
तो ठीक है, सॉफ्टवेयर वाइज वो नाम चेंज हो सकता है। तो अभी यहाँ पे क्या नाम है, बिल्ड। बिल्ड मतलब कंपाइल। चलो करूँ, बिल्ड पे क्लिक किया, देखते हैं क्या नई फाइल बनती है इधर। हाँ बन गई, लो एक इधर बनी एक इधर बनी, दो फाइल बनी है। दोनों को एक्सप्लेन करूंगा अच्छे से क्यों बनी है दोनों, थोड़ा समय दे देना मुझे। अब इसके बाद ये जो फाइल है यही आपका एप्लीकेशन है। मतलब आपने एक सॉफ्टवेयर बनाना सीख लिया, दस मिनट में बन गया सॉफ्टवेयर। करूँ उस पर डबल क्लिक किया था, वो सॉफ्टवेयर खुला और बंद हो गया। दिखाऊं, दिखा क्या? ऐसा थोड़ा झिलमिल किया ना उसने, फिर से दिखा देता हूं एक बार। ब्लिंक हुआ ना, ब्लिंक, ये देखो फिर से देख लो। ये ऑनलाइन वालों को भी उम्मीद करता हूं ब्लिंकिंग हो रही होगी, बहुत स्पीड में होती है तो नहीं पता चलता कभी-कभी। तो वो ब्लिंक हुआ, मतलब सॉफ्टवेयर लेकिन रुक नहीं रहा है। रुक जाता तो बड़ा अच्छा लगता, देख पाते उसे, लेकिन आपने उसके अंदर कुछ लिखा नहीं है। हो क्या रहा है, कंपाइलर ये लाइन यहां से चलाना शुरू किया, अंदर कुछ ना होने की वजह से यहाँ पे जब खत्म कर देता है तो एप्लीकेशन बंद कर देता है, बंद कर देता है वो। अगर आपने सौ लाइन लिखी होती तो सौ लाइन दिखती, फिर एप्लीकेशन बंद होता, लेकिन वो इतने स्पीड में बंद होता, लाइन भी दिखती और बंद भी हो जाता, तो भी आप नहीं समझ पाते। एक काम करता हूं मैं ना, एक आपका दोस्त है या फिर आप मुझे बोल रहे हो, हमें एक सॉफ्टवेयर बना के दो जिसमें दिखना चाहिए हेलो फ्रेंड्स, बना के दो। मैं बोलूंगा ठीक है बना के देता हूँ। प्रिंटफ इस वर्ड को लिखना पड़ेगा, इसके भी आगे दो वर्ड, ये आ गया, क्या बोलते हैं, इसके भी आगे क्या आ चुका है आप देख सकते हो, दो ब्रैकेट्स आ गए, ये भी एक फंक्शन है। यहाँ पे लगाता हूँ सेमी कोलन, then यहाँ पे लिखता हूँ हेलो फ्रेंड्स, यही चाहते हो स्क्रीन पे देखना। थोड़ा अगर छोटा करना है तो कंट्रोल बटन दबाओ और स्क्रॉल को कम ज्यादा कर सकते हो। जो माउस का स्क्रॉल होता है, अगर आपके पास माउस नहीं तो डबल टच करके आपके ये जो पैड है टच पैड, उस पर आप कम ज्यादा कर सकते हो। ये देख लो, क्योंकि ऑनलाइन वालों को दिख नहीं रहा, मैं करके आ रहा हूँ, इसके लिए मुझे बताना पड़ेगा। तो एक ये चीज हो गई, देखो यहाँ तक हेलो फ्रेंड्स, इसको यहाँ बस। अब इस प्रोग्राम को रन कराता हूँ, बिल्ड भी एंड रन भी। बिल्ड बटन कहाँ पे, यहाँ पे है, एंड रन कर दिया क्लिक। दिख रहा है क्या आपको? हेलो फ्रेंड्स दिखाई दे रहा है, देख सकते हो। और प्रोग्राम खत्म हो गया। कितना समय लगा? 0.118 सेकेंड। सोचो कितना तेजी से बंद हुआ एप्लीकेशन, चल के बंद हुआ। आ, हर बार अलग अलग स्पीड बताएगा, हर बार अलग अलग टाइम बताएगा।
वन वन एट था ना, अभी वन वन फाइव आ रहा है, वो चेंज होता है। ये स्पीड है, इतने स्पीड में चला और खत्म हो गया। मैं लिख दूं क्या, आप अगर ये बोलते हो एक ऐसा सॉफ्टवेयर बनाओ जिसमें दिखना चाहिए हेलो फ्रेंड्स और बाय, तो लिख दो डबल कोट्स के अंदर बाय। प्रिंटफ एक ऐसा फंक्शन होता है जो सॉफ्टवेयर के अंदर दिखना क्या चाहिए वो रिप्रेजेंट करता है, इसके अंदर लिखना पड़ता है। अभी दिखाऊं एक, जैसे मैं किसी एप्लीकेशन को प्रमोट नहीं करता, फिर भी मैं एक बता रहा हूं कि आप प्ले स्टोर पे एक एप्लीकेशन है, उसका नाम है नथिंग। वो जो एप्लीकेशन है, आप जब उसे डाउनलोड करोगे ना, डाउनलोड्स भी लाखों में है, रिव्यूज भी साढ़े चार के ऊपर है, मतलब काफी अच्छा है। ओपन जैसे ही करोगे, हाँ एप्लीकेशन दिख रहा है, जैसे ही चलाओगे उसके ऊपर लिखा हुआ आता है नथिंग। नथिंग का मतलब क्या होता है? कुछ नहीं, बस उतना ही है। बंद कर दो एप्लीकेशन। नथिंग नाम ही है ना उसका, और उस लाखों रुपए कमा लिए होंगे डेवलपर ने दिमाग से खाली। ये तो नथिंग लिखना तो आपको भी आएगा, लेकिन आपने पहली बार नहीं सोचा ना, ये ये सोचने वाला वो था पहली बार। तो इसलिए ये IT field ऐसी, इसमें यूनिकनेस होनी चाहिए, आप दूसरों से अलग। फेसबुक एक बार बन चुका है, अब नया कोई और बनाएगा तो नहीं चलेगा। व्हाट्सएप बन चुका है, इसके लिए कितने सारे एप्लीकेशंस उसके जैसे आए। आपके पास यूनिक क्या है? मैं आपको एक बात बताता हूँ, इंस्टाग्राम से पहले बहुत सारे एप्लीकेशंस थे, जैसे फोटो, फोटोशॉप बोल रहा हूँ, वो क्या नाम है एक एप्लीकेशन का, फोटो एडिटिंग वाला एप्लीकेशन है। उसमें क्या होता था, वो फोटो एडिटिंग ऐप नहीं चल पाया इंस्टाग्राम की तरह। इंस्टाग्राम किस लिए था पता है? सिर्फ फोटोज डालने के लिए था और उसमें कुछ नहीं था। पहली बार जब मैंने 2013 में शायद लॉगिन किया था, मुझे 2012-13 में शायद मैंने किया था, तो मैं फोटो डाल पाता था, मुझे याद है अभी भी। यहाँ तक कि मुझे ये भी याद नहीं कि लाइक का ऑप्शन है था कि नहीं, नहीं था शायद, कुछ नहीं, सिर्फ फोटो डाल सकते थे बस, उतनी फोटो आपकी दिखेगी, किसी और ने डाली उसकी दिखेगी, कोई ऑप्शन नहीं, ना मैसेज वाला ना कुछ, कुछ नहीं, बस उतना ही। पुराना आप इंस्टाग्राम डालना गूगल पे, इंस्टाग्राम इन ट्वेंटी ट्वेंटी थर्टीन आएगा, वो तो आ जाएगा, आप देखना। कुछ नहीं था। लेकिन उन्होंने क्या ऐड किया पता? फिल्टर्स। उस समय के जो मोबाइल फोन्स हुआ करते थे उसके कैमरे ना बड़े कमजोर होते थे, थोड़े कम क्लैरिटी वाले होते थे। तो वो जो फिल्टर वाला फीचर आया तो उससे ना फोटो काफी ज्यादा इम्प्रूव दिखने लगा, काफी अच्छा लगने लगा। तो वहां पे उन्होंने लाइक के ऑप्शन लाए, तो इसकी वजह से वो इतना चला कि लोगों को देख शेयर किया जा सकता है, हम फोटो को फिल्टर एडिट भी कर सकते हैं, एडिट करके बहुत लोग डाउनलोड करते हैं वहां से, स्नैपचैट से करते हैं। तो ये एक चीज हो गई। फोटो एडिटर एडिटिंग के सॉफ्टवेयर नहीं यूज करते कोई अभी ज्यादातर, क्योंकि उन्होंने वहां वो दे दिया, वो ना वो चल गया। और उनसे पहले आए थे मार्केट में फोटो एडिटिंग एप्लीकेशन, वो नहीं चल पाए। ये यूनिक इन्होंने सोचा, फोटो एडिटिंग इनको भी करना था, लेकिन शेयर और लाइक का भी ऑप्शन था, तो लोग करने लग गए, फोटो डालने लग गए। हम हमेशा ये सोचते हैं कि हमारी फोटो को दुनिया देखे, लोग देखें। ये चीज उनके समझ आ चुकी थी। हमारी फोटो को सिर्फ मैं अकेला देखूंगा, कितनी भी अच्छी फोटो मजा मुझे नहीं आएगा जब तक दूसरा कोई नहीं देखता, मुझे मजा नहीं मिलेगा। जब दूसरा कोई देखेगा तब आपको अच्छा लगेगा, हाँ इसने देख लिया, इसने देख लिया, इसने लाइक कर दिया, अरे यार सिर्फ पंद्रह ही लाइक आए, बड़े देर से फोटो डाली हुई है, किसने किसने किया आप नाम गिनोगे, हाँ इसने किया, इसने किया, इसने, आपको वो मैटर करता है। ये एक जो आदमी का जो दिमाग है ना, वो समझना क्या चाहिए उसको, उस हिसाब से एप्लीकेशंस बनते हैं कि उनको क्या चाहिए। तो वो चीजें चल गई। अब फिर से कोई बना देगा, नहीं चलेगी। अब यूट्यूब को ये बात पता चली कि अरे यार रील जब से आ गया, ये तो बहुत तेजी से मेरे सारे जो लोग हैं उनको लेके जा रहा है इंस्टाग्राम, मेरा ट्रैफिक कम कर रहा है। तो उन्होंने शॉर्ट्स शुरू किया। पहले नहीं था यूट्यूब पे शॉर्ट्स। उन्होंने वही देख के किया कि अरे यार कल को प्रॉब्लम आ जाएगी हमें, सारा ट्रैफिक उधर चला जाएगा, क्योंकि लोगों को ना शॉर्ट में चीजें चाहिए, ज्यादा देर नहीं देख सकते आजकल के बच्चे जो है, जनरेशन बदल रही है, ज्यादा देर तक किसी वीडियो को नहीं देख सकते वो, उन्हें शॉर्ट में चाहिए, मतलब एकदम जल्दी जल्दी। जैसे पहले टेस्ट मैच भी लोग पूरा दिन टीवी लगा के देखते थे, अभी नहीं देखते। वनडे भी नहीं देखते इतना, अभी टी ट्वेंटी ही चाहिए हमेशा। वो एक समय बदला, लोगों को स्पीड चाहिए क्योंकि समय कम हो रहा है। ट्रेन्स ऐसी लाई जा रही कि जो कम समय में ज्यादा, मतलब आदमी के पास तो गिन के उम्र सत्तर अस्सी साल जो भी सौ साल है, उस सौ साल में वो दो सौ साल वाला काम कर ले या तीन सौ साल वाला कर ले, जो दो सौ तीन सौ साल पहले लोग एक जगह से दूसरी जगह जाना होता था तो एक महीना लगता था पहुंचने में। वो वाली लाइफ अब नहीं है। अब तो आप एक पृथ्वी के उस पार चले जाते हो कुछ घंटों में। ये पहले कहाँ था। अब ये सब टेक्नोलॉजी बढ़ गई है, तो ऐसी चीजें हैं। अभी देखो वो मैं ऐप के बारे में बात कर रहा था, नथिंग नाम का, पता नहीं अभी है कि नहीं, क्योंकि नथिंग नाम के और एप्लीकेशंस आए, नई कंपनी मार्केट में आई, उनका एप्लीकेशन आ गया होगा, पता नहीं, मैंने अभी नहीं देखा, लेकिन होगा जरूर। तो इसके वजह से वो ऐसा चला था। तो कुछ भी आप यूनिकनेस आपके दिमाग से वो होगा। तो जैसे जिसका दिमाग खुरापाती होता है ना, बराबर कर ले जाता है कुछ ना कुछ, और वही लोग ज्यादा आगे जाते हैं जो ना थोड़े कमजोर होते हैं, लेकिन उनका दूसरे चीजों में दिमाग ज्यादा चलता है। आप देखोगे ना, ज्यादा स्किल्ड वाला जो बहुत पढ़ने में अच्छा है लेकिन बहुत सीधा है, घर में ही रहता है, सिर्फ पढ़ाई ही करता है, उनसे ज्यादा बेटर वो लोग निकल जाते हैं जो चालाक होते हैं।
जो ज्यादा मस्ती भी करते हैं, पढ़ाई भी कम करते हैं, लेकिन वो लोग ज्यादा आगे पहले निकल जाते हैं। ये मैंने देखा है बहुत। ये कभी भी आप नोटिस करोगे, ये पाँच साल के बाद जब आप उस फेज में रहोगे, अरे यार ये मेरे साथ था, इसको तो कुछ नहीं आता था, ये इधर कैसे चला गया, अरे यार ये इधर कैसे चला गया, तो तीन साल फेल हुआ था। आप सोच में पड़ जाओगे, ऐसा होता है। तो ये समय की बात है। अभी देखो बाय लिखा, हेलो फ्रेंड्स लिखा। अब यहाँ से फिर से मैं बिल्ड एंड रन करा के दिखाता हूँ, देखते हैं प्रिंट होता है। हाँ, हेलो फ्रेंड्स भी प्रिंट हुआ और बाय भी हुआ, लेकिन फ्रेंड्स के बाद लाइन नहीं बदली, मैंने बदल के लिखा था लाइन में, नहीं बदलेगी जब तक पूरे 80 कैरेक्टर्स पूरे नहीं होंगे, लाइन नहीं बदलती। टोटल 80 कैरेक्टर्स होते हैं एक लाइन में। आप बोलोगे नहीं मुझे तो बदलनी है, इसीलिए एक नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर होता है, उसको यूज करना पड़ता है, उसका नाम है बैक स्लैश एन। ये यूज कर लो ना, अभी देखते हैं। हाँ बदल गई, देख लो। आपको लगता है नहीं एक नहीं पांच लाइन बदलनी चाहिए, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार लिख दो बैक स्लैश एन, पांच लाइन बदलवाना अगर चाहते हो तो। जिसे सॉफ्टवेयर बना के दोगे उसे सिर्फ इतना ही दिखेगा, हेलो फ्रेंड्स, पांच लाइन छोड़ के बाय। उसे नहीं पता कोडिंग क्या लिखी है। आप व्हाट्सएप चला रहे हो, आपने देखी क्या कोडिंग क्या लिखी है? आप तो खाली चला रहे हो। एप्लीकेशंस जो बने हुए हैं, जैसे फेसबुक रिएक्ट में बना हुआ है, पहले पीएचपी में था, रिएक्ट थोड़ा और अच्छा माना जाता है, उसके अलग फीचर्स हैं, एक ही बार में लोड होता है वो। नेट बंद भी हो गया तो दो तीन चीज़ों पे क्लिक करोगे तो चलता है वो एप्लीकेशन। नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दो, नेट बंद करके तो भी दिख जाएगा वापस से, आप चेक कर लेना। वो लोड एक साथ हो जाता है, क्लिक करने के बाद रिफ्रेश होके फिर लोडिंग और फिर नया पेज, ऐसे नहीं होता। आप चेक करना, बाकी के पेजेस जैसे होते हैं वैसे नहीं होता। रिएक्ट अलग टेक्नोलॉजी, तो वो पूरा का पूरा पेज एक ही बार में लोड हो जाता है, इसलिए फास्ट लगता है वो और बहुत स्मूथनेस लगती है उसमें। तो ये हो गया। इसके बाद और आगे चलता हूँ। यहां से अभी मैं क्या करता हूँ, ये रहने देता हूँ, मुझे इसकी जरूरत नहीं है। लेकिन एक बात है, यहाँ पे एक वर्ड लिखूंगा, पहले एक चीज दिखा देता हूँ। ये देखो क्या दिख रहा है यहाँ पे, ये खत्म होने के बाद ये दो लाइंस दिख रही है, process return execution time 0.14 second दिखा रहा है, क्योंकि खत्म हो गया, चल के खत्म हो गया। कंपाइलर जब इस लाइन को क्रॉस कर देता है ना, कौन सी पता है, छह नंबर की लाइन को, तो वो लाइन दिखती है। लेकिन मुझे अच्छी नहीं लग रही वो लाइन, मैं उस लाइन को देखना नहीं चाहता। ये जो दिख रही है प्रोसेस रिटर्न एग्जीक्यूशन टाइम, इससे ना मेरा एप्लीकेशन बड़ा खराब दिख रहा है। मुझे सिर्फ हेलो फ्रेंड्स और बाय लिखना था, लेकिन चार लाइन दिख रही है। क्यों? प्रोग्राम खत्म हो रहा है इसलिए। क्यों? कंपाइलर छह नंबर की लाइन को क्रॉस करके बाहर चला जा रहा है, एंड हो जा रहा है, इसलिए दिख रही है। लेकिन अगर आप चाहो ना कंपाइलर को जाने ही मत दो बाहर, कैसे रोक सकते हो? यहां मैं लिख देता हूं गेट सी एच।
दो ब्रैकेट्स, कंपाइलर को अंदर ही रोक लिया मैंने। गेट सी एच क्या बोल रहा है कि कंपाइलर ये लाइन चला के आएगा, ये लाइन चला के आएगा, ठीक है, जब वो इधर आएगा ना मैं उसको पकड़ लूंगा। दिखाता हूँ इसके बाद, अगर हेलो लिखना है मुझे लिखता हूँ, इसके बाद फिर से हाई लिख देता हूँ, चलो रन कराते हैं इसको। अब एक बार और रन करता हूँ, बिल्ड एंड रन। देखो गेट सी एच ने रोक लिया, उसे पकड़ के रखा है। अब सवाल ये है कि पांच नंबर की लाइन पे गेट सी एच है, उसने पकड़ के रखा है, इसके लिए प्रोग्राम रन करने के बाद हाई भी नहीं दिख रहा है मुझे। लेकिन बात यह है कि कितनी देर तक पकड़ के रखेगा वो, कुछ उसका समय होगा ना, समय उसका जब तक चाहो तब तक वो पकड़ के रखेगा। कब तक? जब तक कोई कीबोर्ड से बटन नहीं दबा देते तब तक। गेट सी एच इस वर्ड का मतलब खुद पढ़ो, गेट कैरेक्टर, कीबोर्ड से जैसे ही कोई कैरेक्टर आएगा गेट सी एच छोड़ देगा कंपाइलर को, जाओ भागो। दिखाऊं कोई कैरेक्टर दबा के दिखाता हूँ। अ, अभी जैसे ऑनलाइन वालों को बताता हूँ मैं, वाई दबा देता हूँ, दबा दिया, आया हाय, छोड़ दिया ना उसने तुरंत। अब एग्जीक्यूशन टाइम कितना लगा? 44 सेकेंड्स लग गए। हाँ, तब तक मैं आपसे बात कर रहा था, इसलिए प्रोग्राम अच्छा दिखे इसलिए मैं गेट सी एच लिख रहा हूं, बाकी कोई जरूरत ही नहीं मुझे इस समय उसकी। इसीलिए हर प्रोग्राम के एंड में गेट सी एच अगर आप लिख देते हो, रन करूं, ये देखो build and run, hello friends और बाय। तुमको नहीं समझेगा कुछ, बैठो आ गए हो तो अभी आ, क्योंकि आगे मैं आपको बता रहा हूं इतना इंपॉर्टेंट है स्टार्टिंग के छह लेक्चर्स, पूरा का पूरा आपका करियर उसी छह लेक्चर पे डिपेंडेंट है। अगर पहले छह लेक्चर्स आपने अच्छे से नहीं किए, आपका पूरा करियर नहीं बन पाएगा, मैं ये बता सकता हूँ। स्टार्टिंग के छह लेक्चर्स, इसमें ही सब तय होगा। गेट सी एच क्या है, करली ब्रैकेट क्या है, मेन क्या है, प्रोग्राम चलता कैसे, क्यों लिख रहा हूं। जब छह दिन बीत जाएंगे फिर डायरेक्टली मैं आगे बहुत आगे चला जाऊंगा, आपको नहीं समझेगा ये सब क्यों लिख रहा हूं मैं, सेमीकोलन क्यों लगा रहा हूं मैं, मेन क्यों लिख रहा हूं, करली ब्रैकेट क्यों लगा रहा हूं, कुछ नहीं समझेगा। और फिर आगे हमेशा ऐसा होता रहेगा। और आप सी प्लस प्लस सीखने जाओगे तो आपको सी की याद आएगी, अरे यार उसकी वजह से ये भी नहीं जम रहा। फिर सी सीखने जाओगे तब तक सोचोगे अरे डेटा स्ट्रक्चर की एग्जाम आ गई, सी प्लस प्लस की एग्जाम आ गई, छोड़ो सी, चलो जो भी आ रहा है करके आ जाएंगे, थ्योरी पढ़ के जाते हैं। फिर जावा, अरे जावा के लिए फिर सी प्लस प्लस आनी चाहिए फिर, ताकि और अच्छे से जमे। फिर आपको एक भी लैंग्वेज नहीं आती। जो कॉलेज में अभी इंजीनियरिंग में होते हैं, जो फर्स्ट ईयर में, मैं उनको एक बात बोलता हूँ, जो आपके लास्ट ईयर के बच्चे मिलेंगे उनसे पूछना, एक क्लास में सौ बच्चे हैं तो दस से बीस बच्चों को छोड़ के कोडिंग किसी को नहीं आती, कंप्यूटर इंजीनियरिंग वालों की बात कर रहा हूँ।
कंप्यूटर वालों की। जो आप छह दिन में सीखोगे ना, उन्होंने चार साल में भी वो नहीं सीखा है। ध्यान ही नहीं दे रहे हैं, खाली थ्योरी पढ़ पढ़ के जा रहे हैं पास होने के लिए। हर बच्चा यही चाहता है कि मैं पास कैसे हो जाऊं, पासिंग के बारे में सोचते हैं, लेकिन IT sector में पासिंग से ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपका लॉजिकल स्किल, और वो सबसे इंपॉर्टेंट है। एक बार आप धक्के दे दे के भी पास हो गए चलेगा, हर साल एक ड्रॉप लेके भी पास हो गए चलेगा, लेकिन आपकी कोडिंग स्किल अच्छी होनी चाहिए। सही बता रहा हूं मैं। अगर आपकी कोडिंग अच्छी है तो आपका बैकग्राउंड बीए भी होगा, बीए तो भी चलेगा, बीकॉम भी होगा तो भी चलेगा, फार्मेसी होगा तो भी चलेगा, कोई भी एग्रीकल्चर, मैकेनिकल, कुछ भी रहने दो। और मैकेनिकल वाले बड़े सीरियस होते हैं, सिविल वाले बड़े सीरियस होते हैं, क्योंकि वो लोग ना इतने डेवलप हो जाते हैं मैथ्स वगैरह कर करके उनके मैकेनिकल में। जब इधर आते हैं तो उनको ये टेंशन होता है अभी तो हमारा करियर नहीं है, अब यही लास्ट रास्ता है हमारे लिए, तो बड़े ध्यान से करते हैं और कर ले जाते हैं। और आप क्या करते हो, आप अरे अभी बहुत समय है, फोर्थ ईयर के बाद, थर्ड ईयर के बाद बीसीए जब हो जाएगा तब देखेंगे, और वही गलती होती है, वो समय निकल जाता है फिर। हेलो फ्रेंड्स और बाय आपको दिखाई दे रहा है, ये देख लो, और प्रोग्राम खत्म हुआ। इस बार एक सौ अट्ठावन सेकेंड्स लगे। हाँ, तब तक मैंने बटन नहीं दबाया था, गेट सी एच पे रुका था ना वो, तो वो दो बार दबा दो खत्म हो जाएगा। फिर से एक बार रन करता हूँ, बिल्ड एंड रन, दिखा हेलो फ्रेंड्स बाय। अब एक बात है, देखते हैं क्या ये सॉफ्टवेयर हेलो फ्रेंड्स और बाय दिखाएगा। डबल क्लिक करूँ, किया, बन गया हमारा एक सॉफ्टवेयर। आपने एक एप्लीकेशन बनाया, पेन ड्राइव में कॉपी करो, अपने दोस्त को दे दो। अगर वो बोलता है मुझे एक सॉफ्टवेयर बना के दो जिसमें हेलो फ्रेंड्स और बाय दिखना चाहिए, बन गया। एक बटन दबा, उसको बोलना एक बटन दबा देना, ये क्लोज हो जाएगा। वो बोलेगा क्लोज कैसे करते हैं, वैसे तो यहाँ पे ऑप्शन है, लेकिन एक बटन गेट सी एच लिखा है ना आपने, एक बटन दबा देता हूँ, कोई डब्ल्यू गया, स्क्रीन चली गई, प्रोग्राम एंड हो गया ना। यहाँ नहीं होती स्क्रीन क्लोज, कहाँ पे, यहाँ पे, क्योंकि यहाँ तो आप डेवलपर हो ना, यहाँ पे नहीं, एक बटन दबाने के बाद भी नहीं। हाँ, इतना समय लगा, ये भी आपको इंफॉर्मेशन मिल जाती है, वहां नहीं मिलती। तो अगर आपने यहाँ गेट सी एच नहीं भी लिखा तो भी चल जाएगा। कहाँ पे, यहाँ पे। क्यों? क्योंकि आप डेवलपर हो। ये देखो चल जा रहा है, 0.12 सेकेंड लगे, लेकिन यहाँ पे अगर डबल क्लिक करते हो तो नहीं चलेगा। दिखाऊं, स्क्रीन आई और गई। हेलो फ्रेंड्स बाय प्रिंट हुआ था, आप देख नहीं पाए। आपकी आंखें इतने ज्यादा स्पीड वाली चीजें नहीं देख सकती। देख लो आप, जैसे देख पाए आप? नहीं देख पाए होगे। तो अगर आप रोबोट होते तो आप शायद देख पाते, लेकिन अभी तो आपकी आंखें इतनी पावरफुल नहीं है तो आप नहीं देख पाओगे। तो मुझे वही बताना है कि गेट सी एच लिखना चाहिए हर प्रोग्राम के एंड में, ताकि वो एप्लीकेशन रुका रहे। बोलने का मतलब है रुका रहे, जिसको आप सॉफ्टवेयर बना के दो, इसीलिए। बाकी इसका कोई यूज नहीं। बाकी कोडिंग करते समय नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा। किसी को बना के देना एप्लीकेशन तो लास्ट में डाल देना, बाकी आप जब तक प्रोग्रामिंग करोगे कोई जरूरत नहीं। तो इसलिए मैंने लिखा है, देखो मैंने प्रोग्राम को रन करा के भी दिखा दिया आपके सामने, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, ना ही मैंने कोई एक्स्ट्रा लाइंस लिखी। बहुत सारे टीचर्स ऐसे लिखते हैं, हैश इंक्लूड ऐसा लिखते हैं वो लोग, S T D I O dot H, मैं तो लिख भी नहीं रहा हूँ, hash include conio dot H. N C जो है अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट, उन्होंने कुछ रूल्स बनाए हुए हैं कि सी लैंग्वेज में हेडर फाइल्स को लिखना कंपलसरी नहीं है, ऑप्शनल है, इसीलिए। और सी प्लस प्लस में कंपलसरी लिखना पड़ेगा, ये भी रूल है। मैं कहाँ सी प्लस प्लस पढ़ा रहा हूँ, इन्होंने तो यहाँ ऑप्शनल बोला है, मन करे तो लिखो, ना मन करे तो मत लिखो, मन नहीं करता मेरा, मैं नहीं लिखूंगा, आपका मन करेगा आप लिख लेना। उसका भी कुछ मीनिंग है, मैं बताऊंगा दो तीन चार लेक्चर्स के बाद जब आपको थोड़ा आइडिया आ जाए तो उसको भी बताऊंगा अच्छे से। हेडर फाइल मैं क्रिएट करके भी दिखाऊंगा आपके नाम की और उसको इंक्लूड करूंगा। तो ऐसी चीजें हैं वो मैं बताऊंगा, जिसको मालूम है उसके लिए बोल रहा हूँ, बाकी छोड़ दो आप। ये हो गया, पहला प्रोग्राम आपका बन चुका है, बस इतना ही। हाँ, यहाँ पे वॉइड भी लिखते हैं, उस ये भी आपके दिमाग में, जो लोग पुराने होते हैं ना, थोड़ा पढ़ के कहीं से आते हैं, उनके दिमाग में ये भी सवाल होता है, वॉइड क्यों नहीं लिख रहा हूँ, हमने तो किताब में इंट मेन वॉइड मेन पढ़ा है, आप क्यों नहीं लिख रहे हो। इसका भी जवाब मैं अभी नहीं दे पाऊंगा, फंक्शंस जब पढ़ाऊंगा तब जवाब दूंगा, तब आप मुझे बताना कि मैंने अच्छा किया था कि नहीं, वॉइड नहीं लिखा था तो, ये तब आप मुझे बताना। जब पूरा समझ जाओगे फंक्शंस को अच्छे से, तब पता चलेगा आपको वॉइड लिखना चाहिए। वैसे नहीं लिखोगे तो वार्निंग आती है। दिखाऊं, बिल्ड किया, यहाँ पे एक आउटपुट स्क्रीन होती है जो दिख नहीं रही है मेरी, यहाँ पे होती है, आप जब एप्लीकेशन इंस्टॉल करोगे तो दिखेगी। एरर आ रही है कोई, अ, वहां पे एक लॉग्स एंड एरर्स करके एक स्क्रीन होती है जो अभी मेरी नहीं दिख रही है। एफ टू दबा दूं क्या कीबोर्ड से? दबा दिया, आ गई। मैंने इसको थोड़ा नीचे ढकेल के रखा है, ये देखो वार्निंग आ रही है, in main function warning implicit, और ये सब वार्निंग मुझे दे रहा है क्या, यहाँ पे रिटर्न टाइप इंट देना चाहिए आपको, यहाँ पे ऐसे ये वार्निंग बता रहा है, एरर नहीं दे रहा है। वार्निंग एरर फर्क है। वार्निंग आप ऐसा क्यों कर रहे हो, ऐसा नहीं करना चाहिए, ये वार्निंग की तरह है, लेकिन रन हो जाएगा। नहीं, मैं तुमको नहीं बोल रहा था, मैं एक बात बता रहा हूँ। तो ये ऐसी चीजें हैं। अब देखो यहाँ पे मैं बिल्ड एंड रन करता हूँ इसको, हेलो फ्रेंड्स दिखाई दे रहा है, हो गया। और ये स्क्रीन अगर आपसे गलती से क्लोज भी हो जाती है, देखो यहाँ पे ऑप्शन है क्लोज का, कर दिया, एफ टू दबा के ला सकते हो। हाँ, अब एक प्रॉब्लम और जो मैंने अभी देखा बच्चों का, वो बोलते हैं सर एफ टू दबाते तो हमारी ब्राइटनेस बढ़ जाती है या कम हो जाती है।
या तो मेरा आवाज कम ज्यादा हो जाता है। क्यों सर आप F2 दबाते हो, आपके साथ क्यों नहीं होता? क्योंकि जो ऊपर के बटन्स है ना, वो एक बार में दो काम करते हैं। कीबोर्ड छोटे हो गए हैं, पहले के कीबोर्ड बड़े हुआ करते थे, अभी कीबोर्ड लैपटॉप के हिसाब से छोटे हो गए, तो इन्होंने दो दो काम कर दिया। तो नीचे ना कीबोर्ड पे एक फंक्शन बटन होता है एफ एन नाम का, उसको दबा के दबाया करो। ये मुझे अब बताना पड़ रहा है क्योंकि ये भी पूछते हैं बच्चे। ये देखो, उसको दबा के ही मैं दबा रहा हूँ, डायरेक्ट करूंगा तो मेरा ब्राइटनेस मेरे लैपटॉप का कम हो रहा है। आपके इसमें ब्राइटनेस की जगह कोई और काम होगा, लेकिन अगर आपके यहाँ पे डायरेक्ट हो रहा है डायरेक्ट दबाओ, नहीं हो रहा तो एफ एन दबा के दबाना हो जाएगा। हाँ, अगर उसके अलावा भी नहीं जम रहा आपको तो इधर व्यू का ऑप्शन है, और यहाँ पे पर्सपेक्टिव्स में जाके यहाँ से भी लॉक्स, ये क्या लॉक्स F2 लिखा है ना, ये क्या लॉक्स दबा दूं, आ गया। ये तो और अच्छा है, चला गया। इधर से भी कर सकते हो। तो ये ऐसी चीजें, ये हमारा पहला प्रोग्राम बन के रेडी है। आवर आप लिख सकते हो first program in C language, इसको लिख लो चलो जल्दी से। जैसे ऑनलाइन वाले बोल रहे हैं कि नोट्स कब से मिलेगा आप लोगों को, नोट्स जो है कुछ हो जाने दो लेक्चर्स, 15-20 लेक्चर्स, उसके बाद मैं नोट्स डायरेक्टली एप्लीकेशन के ऊपर डाल दूंगा। CoDing SeekHo नाम का जो एप्लीकेशन है, जहाँ पे हैंड रिटन नोट्स आपके आ जाएंगे, आप वहाँ से देख पाओगे। क्वेश्चंस भी दे दूंगा, अभी ज़रूरत नहीं, जब समय आएगा थोड़ा तो उस समय पे मैं आप लोगों को दे दूंगा नोट्स। तो अभी खाली लेक्चर्स आपको करना है, बाकी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी जैसे पढ़ा रहा हूँ वैसे पढ़ो, अच्छे से फोकस रखो, अच्छे से ध्यान दो, कोई इशू नहीं। अगर आपका दोस्त अभी भी ज्वाइन करना चाहता है, उसके पास समय है, दो लेक्चर्स हुए हैं, दोनों यूट्यूब पे हैं, वो चाहे तो आराम से देख के, ये दोनों मैं ऐप के ऊपर अपलोड कर दूंगा, जो यूट्यूब पे हैं दोनों लेक्चर्स यूट्यूब से डाउनलोड कर लूंगा और उसको अपलोड कर दूंगा ऐप पे। तो जब कोई आना चाहता है तो वो ज्वाइन कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो दोनों लेक्चर्स देखे, और कल का नहीं भी देखेगा, आज से ही मैंने शुरू किया प्रोग्राम, खाली आज का देख लेगा तो भी कल से ज्वाइन कर सकता है वो। कल के इसमें इंट्रोडक्शन वगैरह हमने देखा था। हो गया यहाँ तक? चलो अब आगे चलते हैं, कुछ और नई बातें। एक बात बताता हूँ आपको, जैसे ये र-, आपको पता है क्या, ये रैम है मान लेते हैं, ये हार्ड डिस्क है और ये प्रोसेसर है।
प्रोसेसर मतलब प्रोसेस करने वाला प्रोसेसर। ये रैम है, ये एक मेमोरी है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, रैंडमली चलती रहती है मेमोरी। और यहाँ पे हार्ड डिस्क ड्राइव, जिसे आजकल एसएसडी भी बोलते हैं, स्पीड उसकी ज़्यादा होती है। अब आप आपके प्रोग्राम के अंदर चाहते हो कोई मेमोरी बनाना, मेमोरी मतलब एक बर्तन बनाना, उसके अंदर आप कुछ स्टोर कराना चाहते हो, जैसे फाइव स्टोर कराना है आपको, करा सकते हो। आपको आपके प्रोग्राम में ना लिखना पड़ेगा, ये हटा दूं क्या, ये हटा देता हूँ, चलो मैं अगले लेक्चर से फोल्डर बनाऊंगा सेपरेट, उस फोल्डर में पूरे प्रोग्राम्स अपने होंगे प्रॉपर, और जब पूरा लेक्चर हो जाएगा सारे प्रोग्राम अपलोड हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ इंट ए, अगर आपको कोई मेमोरी बनानी है उसका नाम आपको ए रख सकते हो। तो आपने एक बर्तन बना दिया रैम के अंदर और उसका नाम ए है। प्रोग्राम में बनाने से रैम में मेमोरी बनती है, हार्ड डिस्क में परमानेंट नहीं बनेगी, वो टेम्पररी मेमोरी है। हाँ, तो क्या मैं आ, अगर लिख दूं इंट बी तो क्या एक और मेमोरी बनेगी? हाँ, बी बन जाएगी। हाँ, अगर मैं लिख दूं इंट अमित तो क्या मेमोरी बनेगी क्या अमित नाम की? हाँ, अमित नाम की मेमोरी बनेगी। तो इस मेमोरी का नाम है अमित। आप ए नाम रख सकते हो, बी नाम रख सकते हो, तो अमित क्यों नहीं रख सकते किसी मेमोरी का नाम? क्या दिक्कत है? वर्ड तो वर्ड, कुछ भी नाम रखो, रख सकते हो आप। हाँ, लेकिन ये समझ में नहीं आ रहा है इन मेमोरीज में रखा क्या जाता है। आप पहले यहाँ पे क्या वर्ड लिखे हो, इंट। इंट का मतलब होता है इंटीजर, नंबर्स रखने के लिए बनाई गई मेमोरीज हैं ये। तो अगर आपको नंबर स्टोर कराने हैं तो आपको मेमोरी बनाते समय इंट लगाना पड़ेगा। कैरेक्टर्स स्टोर कराने हैं तो कैर लगाना पड़ेगा। डेसिमल वाले नंबर्स स्टोर कराने तो फ्लोट। तो मेमोरी बनाते समय आप लिख सकते हो int A, float B, char C. ये सब ना पहले से बनाए गए डेटा टाइप है। डेटा का टाइप कौन सा है पता चल गया, इंट मतलब नंबर, उसके नाम से ही उसका मतलब है, सबके नाम से। इंग्लिश लैंग्वेज है खाली, डेटा टाइप, डेटा का टाइप क्या है, इंट है। इंट टाइप का डेटा रखने के लिए बनाई गई मेमोरी जिसका नाम ए है। फ्लोट टाइप का डेटा रखने के लिए बनाई गई मेमोरी जिसका नाम बी है। अमित कैर टाइप का डेटा रखने के लिए बनाई गई मेमोरी उसका नाम है अमित। अब बात ये होती है कि नंबर्स कैसे रखें, रख सकते हैं क्या हम? हाँ, लेकिन आपको एक बात बता देता हूँ, रैम के अंदर मेमोरीज बनी है। रैम बोलता है अरे मेरे पास एड्रेस है बहुत सारे, एक एड्रेस तुम ले लो, चलो तुम हज़ार ले लो, एक काम करो तुम एक हज़ार चार ले लो, एक काम करो तुम एक हज़ार आठ ले लो, ऐसे दे देता है, कुछ भी कुछ भी देता है अपने मन से। रैम के पास लाखों एड्रेस है।
तो कहीं स्टोर कराता है तो एड्रेसेस होते हैं, वो अपने हिसाब से मैनेज करता है। मैंने तो हज़ार मान लिया, हो सकता है पैंसठ लाख पैंतीस हज़ार दो सौ चालीस दिया होता उसने एड्रेस, कुछ भी दे सकता है। आपको मैं ये भी दिखाऊँगा रैम क्या एड्रेस देता है बाद में, जब और डिटेल में हम जाएँगे पॉइंटर्स के समय तो हम बात करेंगे उसके बारे में। ठीक है, रैम ने कुछ दिया होगा। हाँ, लेकिन आपने ए को क्या रखने के लिए बनाया, इंट ना, इंट टाइप का डेटा। तो ये कौन से टाइप का डेटा रखने के लिए बनी है, इंट। ये और ये क्या, बस तो वही रखना, उसमें अलग कुछ मत रखना। तो इंट टाइप का किसमें रखना, ए में ना, तो ए में रख दो फिफ्टीन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फ्लोट टाइप की मेमोरी बी है, बी में रख दो fifty six point eight seven. Amit नाम की मेमोरी में रख दो, मैं रख देता हूँ यहाँ पे जी। आप बोलोगे जी कहाँ रख रहे हो, मैं जी इसमें रख रहा हूँ। और आप बोलोगे सिंगल कोट क्यों लगा है, कैरेक्टर्स को स्टोर कराते समय लगाना पड़ता है, ये रूल है, बाकी कभी नहीं। कैरेक्टर्स के लिए सिंगल कोट लगा के ही रखवाना। हाँ, लेकिन बी में डायरेक्ट रख सकते हो क्या? हाँ, फ्लोट टाइप मतलब डेसिमल वाला। 56 पॉइंट क्या था, मैंने देखा नहीं अच्छे से, 87 और एक है 15, बस हो गया। ये कर सकते हो आप। कितना अच्छा है, मेमोरी बनाओ उसमें स्टोर कराओ। आप ये बोलोगे रन करोगे, हाँ चलो इस प्रोग्राम को रन करूँगा, क्या दिखेगा बोलो जल्दी? कुछ भी नहीं दिखेगा, क्योंकि मेरे पूरे प्रोग्राम में प्रिंटफ वर्ड कितनी बार लिखा आप पढ़ के बताओ, कुछ भी नहीं दिखेगा। आप एक हजार लाइन का प्रोग्राम बना दो, प्रिंटफ मत लिखो, कोई फायदा नहीं उस प्रोग्राम का। ये जो लोग थर्ड ईयर पास हो चुके हैं वो भी जवाब नहीं दे पाते इसका, सही बोल रहा हूँ, नहीं हो पाता उस समय। अब देखो पूरे प्रोग्राम में प्रिंटफ लिखा रहेगा। आपसे अगर कोई पूछे आउटपुट स्क्रीन पे क्या दिखेगा बताओ, एग्जाम में आता है ना 25 मार्क्स के लिए, 5 मार्क्स के लिए, ऐसे जो क्वेश्चंस, प्रैक्टिकल नहीं बोल रहा हूँ, थ्योरी में 5 मार्क्स का क्वेश्चन होता है, ट्रेस the output, एक प्रोग्राम दिया होता है, क्या दिखेगा, बस एक वर्ड लिख दोगे ना यही दिखेगा, 5 मार्क्स मिलते हैं। बच्चे नहीं बता पाते, एक ने बताया वो सबको बताने लगता है, तू भी वही लिख, तू भी वही लिख, सब ऐसे आपस में बता देता है, एक का गलत तो सबका गलत, ऐसा भी होता है। ये अब यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा, आप चाहते हो प्रिंट कराना तो लिखो ना प्रिंट वर्ड। हाँ, लेकिन आप बोलोगे पहले ही प्रिंट करा लो, क्यों रखोगे बाद में, पहले प्रिंट कराओगे, ऐसा किसने बोला? रख लो उसके बाद ही प्रिंट कराओ। इसीलिए प्रिंट बाद में कराना, एक एक लाइन चलती, पहले ये फिर ये, पहले मेमोरी बनाओ फिर उसमें रखो फिर उसको प्रिंट कराओ, आपको ये प्रोसेस समझ में आएगी। आप बोलोगे पहले प्रिंट कराओ फिर रखो फिर मेमोरी बनाओ, ये किसने बोला? पहले बर्तन आएगा तब तो उसमें कुछ रखोगे तब तो खाओगे। आप पहले खा रहे हो फिर कुछ बना रहे हो फिर बर्तन ला रहे हो।
ये तो गलत है। ऐसा नहीं होगा। सीक्वेंस क्या है आपको उसको भी समझना है, फ्लो क्या है प्रोग्राम का, बस। हाँ, प्रिंट कराने के लिए प्रिंटफ वर्ड को लिखो, उसके आगे दो ब्रैकेट्स लगा देता हूँ, यहाँ पे लगाया मैंने। हाँ, जो जो एप्लीकेशन पे ऐड नहीं हुए हैं, जैसे स्टूडेंट्स बोल रहे हैं, तो उसका टेंशन मत लो, लिंक आ जाएगी माइक्रोसॉफ्ट टीम्स की अगले लेक्चर से, आप ज्वाइन करते रहो। ऐड कर रहे हैं, कुछ प्रॉब्लम हुआ है, बच्चे ऐड नहीं हो रहे हैं, बहुत सारे साढ़े चार सौ बच्चे ऐड हुए हैं, बाकी के नहीं हो रहे हैं, प्रॉब्लम हो रही है, तो उन सबको ऐड कर लिया जाएगा, तो वो हो जाएगा, उसका कोई टेंशन नहीं है। ठीक है, अब एक काम करते हैं, चलो प्रिंट करा लेते हैं। ए में जो है वो, बी में जो है वो, अमित में जो है वो। अब रन करते हैं। अब यहाँ पे डबल कोट्स भी लगा देता हूँ, क्योंकि डबल कोट्स लगा के लिखना पड़ता है कुछ ना कुछ। तो बिल्ड एंड रन, यहाँ पे तो ए बी और अमित दिख रहा है। मैंने बताया था ना, प्रिंटफ के अंदर आप डबल कोट्स में जो लिखोगे वो एज it is दिखता है। प्रॉब्लम आ रही है, मैं चाहता हूँ ए नाम के मेमोरी के अंदर रखा कंटेंट दिखे, बी नाम के मेमोरी के अंदर रखा कंटेंट दिखे, अमित नाम के मेमोरी के अंदर रखा कंटेंट दिखे, ना कि वो एज it is. वो एज it is दिखाना है तो डायरेक्ट लिख दो प्रिंटफ डबल कोट्स में। तो क्या करें, तो मैं आपको एक बात बताता हूँ, आपको उसके लिए ये नहीं लिखना पड़ेगा। आपको ना नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर्स होते हैं सी लैंग्वेज में कुछ, उनको यूज करना पड़ेगा यहाँ पे। आप बोलोगे जैसे कि इंटीजर को प्रिंट कराने के लिए परसेंट आई नाम का एक कैरेक्टर है, लिखूं परसेंट आई। इंटीजर के अलावा और क्या प्रिंट कराना चाहते हो, फ्लोट ना, परसेंट एफ। और क्या है, कैरेक्टर है क्या, परसेंट सी। इनकी जगह पे क्या दिखना चाहिए, कॉमा करके बताना पड़ता है अलग से, डबल कोट्स के बाद कॉमा और फिर बताओ। जो भी ए में है वो दिख जाए परसेंट आई की जगह कॉमा, जो परसेंट एफ की जगह क्या दिख जाए, जो भी बी में है कॉमा, परसेंट सी की जगह दिख जाए जो भी अमित में है। अब रन करो, डबल कोट्स के बाहर कॉमा लगा के लिखना, दिखाऊं मैं, हो रहा है, आएगा। फिफ्टीन फिफ्टी सिक्स पॉइंट एट सिक्स आ रहा है और जी आ रहा है, देख लो हो रहा है। अब आप बोलोगे ये कैसे हुआ, ये इसकी जगह पे हुआ। थोड़ा स्पेस दे दो, एक दो तीन, एक दो तीन। अब देखते हैं कैसा दिखता है।
नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर है ये लोग। ये लोगों का कहना है कि हम तो प्रिंट नहीं होने वाले, ना मैं परसेंट आई हूँ मैं भी नहीं प्रिंट होने वाला, परसेंट एफ मैं भी नहीं प्रिंट होने वाला और परसेंट सी मैं भी नहीं। मेरी जगह पे क्या प्रिंट कराना है आपको कॉमा करके बताना पड़ेगा, बता दो। सीक्वेंस अगर इनका बदला तो ये भी बदलना पड़ेगा, याद रखो, जैसा लिख रहे हो वैसे ही करना। हाँ तो क्या मैं बीच में हेलो लिख सकता हूँ? हेलो बाय और उसके बाद के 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 कुछ भी लिख दिया। चलो अभी रन करते हैं। 15 हेलो बाय 56.86669 के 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 और जी। आप बाकी के थोड़ी नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर है, वो तो दिख ही रहे हैं एज it is. जो नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर्स थे उनकी जगह आपने प्रिंट कराया। अगर आपको स्पेस देना है तो दो, अगर आप बिना स्पेस दिए लिख दोगे ऐसे, बिल्ड एंड रन, दिखाऊं? देखिए ये पूरा एक साथ दिख रहा है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, बीच में थोड़ा स्पेस भी होना चाहिए। बस अच्छा दिखने के लिए मैंने स्पेस दिया था, बाकी मुझे कोई ज़रूरत नहीं थी। तो एज it is कुछ प्रिंट कराना है तो आपको इनका सहारा लेना पड़ेगा। लेकिन अगर आप ये बोलोगे कि इस लाइन को मान लेते हैं कंपाइलर रीड ना करे, इस पूरे कोड को आपको एक नया प्रोग्राम बना के हेलो लिखना है, तो आप चाहो तो यहाँ पे कमेंट दे सकते हो डबल स्लैश। अब ये लाइन रीडेबल नहीं है, अभी रन करूं, अब आएगी एरर। क्या एरर है पता है? ए नाम की जब मेमोरी बनाए नहीं हो तो उसमें पंद्रह क्यों रख रहे हो? एरर ये है। नहीं बनाई है क्या? हाँ, आपने कमेंट दे दिया ना उस लाइन को, अब वो लाइन कंपाइलर के सामने नहीं दिख रही है तो वो एरर दे रहा है। ए नाम की मेमोरी बनाए नहीं हो तो उसमें पंद्रह क्यों रख रहे हो, ऐसा नहीं बोलता। Undeclared A, A is not declared. दिखाऊं F2 दबा के, हाँ ये देखो error eight undeclared, first use in this function, आपने इसको यूज किया, पहले डिक्लेयर करो, मतलब पहले मेमोरी बनाओ। अब आप बोलोगे इसको भी कमेंट कर दूं तो दो एरर आएगी। बिल्ड एंड रन, देखते हैं आई क्या F2 दबा के, ए अनडिक्लेयर्ड बी अनडिक्लेयर्ड, हाँ दो दो एरर आ रही है, तो दो मेमोरीज आपने नहीं बनाई है, तीन। चलो मेमोरी नहीं बनाए हो तो मत रखो। क्या आप नहीं आएगी एरर? आएगी, आप नीचे यूज कर रहे हो ना, इधर इधर भी तो यूज कर रहे हो ए बी और अमित को, वो बोल रहा है ए बी अमित क्या है, ये देखो ये देखो आ गया अनडिक्लेयर्ड, अभी भी आ रहा है। एक काम करो, इस लाइन को भी कमेंट मार दूं क्या? मार दिया। अब एरर आएगी नहीं। अब तो आपके प्रोग्राम में सिर्फ गेट सी एच लिखा है, कुछ नहीं दिखेगा। तो कमेंट दे सकते हो जो लाइन जब चाहिए, मतलब डिलीट करने से अच्छा है कमेंट देके। हाँ लेकिन आप बोलोगे क्या बार बार अगर एक हजार लाइन है तो क्या एक हजार बार मुझे डबल स्लैश लिखना पड़ेगा क्या? कोई आसान तरीका नहीं क्या एक साथ सब कमेंट में चला जाए, है ना? Multi line comments, we use double slash for single line comments. Multi line comments के लिए आपको स्लैश स्टार कहाँ तक देना है, इधर तक क्या? स्टार स्लैश सबसे बेस्ट है फॉर मल्टी लाइन कमेंट्स। जहां से शुरू करेंगे वहां स्लैश स्टार, जहां खत्म करेंगे वहां पे स्टार स्लैश, बस बात खत्म हो गई। आसान है, बड़े आसानी से आप ये भी समझ सकते हो क्या है। ये देखो कुछ नहीं दिख रहा। हाँ लेकिन कमेंट की बात थी, बता दी मैंने आपको। ये भी लिख लो चलो आप। हाँ एक बात ऐसे लिख सकते हो आप। अरे मैंने ये तो पूरा आपको बताया ही नहीं। मुझे ये बताना है कि ये जो मेमोरीज बनती है, कम्युनिकेशन इनके बीच में होता है। अगर आपने ए में रखा है 15, बी में रखा है 56.87, अगर प्रोग्राम में लिख दोगे ए प्लस बी तो ए यहाँ आएगा, बी यहाँ आएगा, 15 और 56.87। ध्यान दो सब लोग, 56 पॉइंट मतलब जब आप लिखोगे ए प्लस बी तो ए इधर आएगा, बी इधर आएगा, एडिशन ये करता है। प्रोसेसर बोलता है एडिशन सब्ट्रैक्शन ये सब मैं करूंगा। रैम तुम्हारा काम है मेमोरी को स्टोर कराना, तुम उतना ही करो। प्रोसेसिंग का काम मेरा है, प्रोसेसर मैं हूं तो मैं बाकी का करूंगा। तुम मेमोरी हो ना तो तुम सिर्फ स्टोर करा के रखा करो, जब ऐड करना होगा मैं कराऊंगा, क्योंकि मैं प्रोसेसर हूं। मुझे ए एल यू भी कहा जाता है, मुझे बहुत सारे लोग ए एल यू भी बोलते हैं, अरिथमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट। तो मेरा काम है अरिथमेटिक ऑपरेशन कराना, लॉजिकल ऑपरेशन करना, तो ये मुझे ही करने दो, तुम मत करो। तो इनके बीच में बहुत तेजी से कम्युनिकेशन होता है क्योंकि रैम बहुत फास्ट होता है। आप कोई भी गेम को ओपन करते हो ना, पहले वो रैम में आता है, फिर प्रोसेसर से कम्युनिकेशन होता है और गेम चलता है। जब आप क्लोज, अच्छा आप नोटपैड में कुछ टाइप करो थोड़ा सा चालू करके, क्या सेव हो जाता है क्या वो? नहीं, वो रैम में होता है। यहाँ पे ऑटो सेव फीचर इन्होंने लाया, ये छोड़ दो। आप कभी भी कोई भी डॉक्यूमेंट ओपन करो, उसमें कुछ टाइप करो, जब क्लोज करने जाते हो तो पूछता है सेव करना है क्या, मतलब वो काम रैम में हो रहा था। मुझे ये बताना है आपसे, रैम में ही होता है काम, सारा काम रैम में होता है। और इनके बीच में जब सेव करते हो तो जाके इधर स्टोर होता है। अब आप बोलोगे प्रोसेसर डायरेक्ट हार्ड डिस्क से कम्युनिकेशन क्यों नहीं करता? हार्ड डिस्क बहुत स्लो मेमोरी मानी जाती है, वो नहीं चल पाएगा, इसीलिए कोई भी एप्लीकेशन रैम में आता है। चार जीबी का गेम है, रैम में डाल दोगे, एक और गेम चालू कर दिया, दो दो गेम खेलोगे, आठ ही जीबी का रैम है, कैसे चलेगा?
रैम कम पड़ गई आपकी। रैम का काम स्पीड प्रोवाइड करना नहीं है, देखा जाए तो। वो आपके एप्लीकेशन को स्टोर कराता है, ज़्यादा लोड होने से वो स्लो हो जाता है, रैम का लोड बढ़ जाता है। तो इसलिए स्पीड, अब ओवरऑल देखा जाए तो स्पीड ही है वो, लेकिन वो खुद नहीं। अब बात यह है कि हार्ड डिस्क अगर स्लो है तो वो देता बड़ा लेट है रैम को। अब रैम को लेट मिलेगा तो आगे लेट देगा, फिर ये जो देगा ये इसके पास आया, लेकिन रैम में स्टोर होने में बड़ा टाइम लगता है, स्लो। हार्ड डिस्क स्लो होने की वजह से आपका कंप्यूटर स्लो चलेगा। विंडोज जो है सी ड्राइव में स्टोर होता है हार्ड डिस्क में। Hard disk slow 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 read हो रहा है तो धीरे धीरे चालू हो रहा है। इसके लिए तो टेक्नोलॉजी बदली, एसएसडी आया है। उसके बाद अभी M dot two N V M E, अगर आप लोगों को पता होगा, पता नहीं पता है कि नहीं, ये सब टेक्नोलॉजी के हार्ड डिस्क आते हैं अभी, बड़े फास्ट होते हैं, मेमोरी कार्ड जैसे होते हैं, उनको यूज करो, बड़े तेज इसको देते हैं, लेकिन प्रोसेसर स्लो होने की वजह से प्रोसेस स्लो करता है, तो भी स्पीड नहीं मिलने वाली। प्रोसेसर का भी अच्छा होना उतना ही ज़रूरी जितना आपकी हार्ड डिस्क का है। तो जब आप खरीदते हो तो आप ये देखा करो कितने गीगाहर्ट्ज का प्रोसेसर है आपका लैपटॉप का, थ्री गीगाहर्ट्ज, थ्री पॉइंट टू या one point eight, at least two point four के ऊपर रहे तो अच्छा है। ये कैसे देखते हैं, यहाँ पे आप जा सकते हो, आप उसको देखने के लिए यहाँ पे राइट क्लिक करो, अरे कहाँ गया, माय कंप्यूटर पे राइट क्लिक करोगे और प्रॉपर्टीज का ऑप्शन है, आपको यहाँ पे दिखाई देगा, कहाँ गया, किधर है, हाँ ये 2.90 गीगाहर्ट्ज यहाँ पे आपको दिखाई देगा, 2.90 गीगाहर्ट्ज। तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हो। तो पहले पूछ लिया करो प्रोसेसर कितना है, 1.9 है तो फिर वो स्लो चलेगा, ये आपको बाद में समझेगा, भले एसएसडी रहने दो, फिर वो लोड नहीं ले पाता। मेरे पास इससे पहले सरफेस था, एक लैपटॉप आता है सरफेस, उसमें ना 1.8 था, मेरा ध्यान नहीं था, मैंने उसको खरीद लिया, लैपटॉप अच्छा था ये सोच के, लेकिन बाद में मैंने उसका प्रोसेसर कुछ दिन के बाद वो बहुत स्लो हो गया। ये भी स्लो हो गया है, ये भले ईवो है, आई सेवन है, जनरेशन लेटेस्ट है, एन वी एम ई है, तो भी स्लो चलता है। जब लोड आता है, ऑनलाइन वालों का लोड जब आता है तो ये भी स्लो होता है, वैसे नहीं स्लो चलता। जैसे मैं एडिटिंग भी कभी कभार खुद भी करता हूँ तो वो सारे सॉफ्टवेयर जिसमें मैंने डाल के रखे हुए हैं, देखो ये एक सॉफ्टवेयर है। फिर उसके बाद मैं माइक्रोसॉफ्ट टीम्स पे पढ़ा रहा हूँ, उसमें एक कैमरा चालू है लैपटॉप का, लैपटॉप का इसका माइक चालू है। फिर उसके बाद दूसरे इस पे पढ़ा रहा हूँ जैसे ऐप के ऊपर, तो ब्राउज़र से पढ़ा रहा हूँ, तो ब्राउज़र में एक कैमरा चालू, एक माइक चालू, स्क्रीन शेयर, और बच्चे आ रहे हैं इधर भी उधर भी, तो लोड बढ़ जाता है बहुत, तो थोड़ा स्लो होता है लैपटॉप। और फिर वो लैपटॉप्स भी वैसे आते हैं, तो वो उसके ऊपर डिपेंड करता है, आपके यूसेज के ऊपर, तो वो देख लिया करो। एल नहीं लिखा होना चाहिए आपके लैपटॉप पे।
प्रोसेसर आई फाइव लिखा होता है, आई सेवन लिखा होता है, उसके आगे मॉडल होता है एट ज़ीरो फाइव वन, उसके आगे एल लिखा होता है। एल नहीं होना चाहिए, एम चलेगा, एच हाई चलेगा, जी चलेगा, गेमिंग के लिए जी आता है। कहाँ पे रहता है? यहाँ पे। मेरे इस पे कुछ नहीं है, तो ये यहाँ पे रहता है, दिखाता हूँ। जब आप लैपटॉप खरीदोगे तो चेक ज़रूर करना, ज़्यादा स्पीड वाला चाहिए तो। यहाँ पे ना कहाँ गया, eleven nine five G seven लिखा हुआ है मेरा, उसके आगे ना एल लिखा होता है, एम लिखा होता है, जी लिखा होता है, तो ये देख लेना। और एच लिखा होता है, एच रहे तो बहुत अच्छा है, वो लैपटॉप आप ले सकते हो। तो ये सब चीज़ें बच्चों को नहीं पता होती, वो खरीद लेते हैं, सस्ता दिख रहा है ऑनलाइन फ्लिपकार्ट पे, आई फाइव तो ये भी है, आई फाइव तो ये भी है, दोनों सेम है, इधर तीस हजार इधर चालीस, ये अच्छा नहीं यही अच्छा है तीस वाला, उतने में ही तो है, आई फाइव तेरा भी है मेरा भी है, वो बाद में पता चलता है। ये चीज होती है। मोबाइल भी ऐसे आते हैं कि आपको बता देते हैं ये है फिंगरप्रिंट सेंसर है, सोलह जीबी रैम है, अरे लेकिन आपने प्रोसेसर चेक नहीं किया, प्रोसेसर तो बहुत कम वाला है उसमें। मोबाइल में भी ये सब होता है, ये नहीं पता होता। तो हम खाली रैम देखते हैं, रैम कितनी है, बारह जीबी आठ जीबी, बस बस बहुत हो गया। प्रोसेसर भी मैटर करता है, ठीक है। तो आज इतना ही होगा, बाकी हम अपने अगले लेक्चर में देखने वाले हैं। जो भी बातें मैंने बताई आपके सामने है, एकदम आराम से चीज़ें पढ़ा रहा हूँ, यही चीज़ें धीरे धीरे आगे जाएंगे। तो कल मैं माइक्रोसॉफ्ट टीम्स पे आऊँगा और टीम्स के साथ साथ हम इस पे ऐप के ऊपर भी आएंगे। तो जो ऐप पे आ चुके हैं वो लोग ऐप पे देखना, जो लोग नहीं वो टीम्स पे देखना। चलो फिर ऑनलाइन वालों के कोई सवाल हैं क्या? हाँ कोई भी ले लो, स्पेसिफिकेशन देखना चाहिए, सही बात है, चाहे कोई भी कंपनी रहे जो आपने कभी सुनी भी ना हो, उससे कुछ नहीं होता। अंदर प्रोसेसर इंटेल का होगा या एएमडी का होगा, हार्ड डिस्क बनाने वाली कंपनी तोशिबा होगी या सीगेट या ऐसी कोई तो होगी। तो अंदर का जो सब है वो कॉमन एक ही आदमी बनाता है। बॉडी बनाने वाली एसुस भी बनाती है बॉडी, डेल बनाती है, एचपी बनाती है, लेनोवो, सब बॉडी बनाते हैं। तो जिसकी अच्छी दिख रही है वो ले लो, फिर वो कोई भी कंपनी रहने दो, कुछ नहीं होता उससे। ये बच्चों को नहीं पता होता, वो सोचते हैं डेल के अच्छे होते हैं, बड़ा सुनने में आता है, ऐसा कुछ नहीं है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, अंदर का तो सब एक ही है। हाँ बॉडी डिस्प्ले, डिस्प्ले का एक फर्क पड़ता है, बाकी कुछ नहीं।
अभी थोड़ा थोड़ा डाउट रह रहा है। हाँ, अभी आप आराम से इसी प्रोग्राम को घर पे प्रैक्टिस करो जो मैंने आज पढ़ाया है। अगर आपने कर लिया तो आपका डाउट खत्म हो जाएगा, ट्राई करना। हाँ, यहाँ मैं परसेंट डी भी आगे लिखूँगा, आगे के लेक्चर्स में बताऊँगा परसेंट आई की जगह और क्या यूज कर सकते हो। तो मैं जैसे पढ़ाऊँगा एक एक करके सब बताऊँगा, जितना बता रहा हूँ उस पर फोकस करो, एटलीस्ट एक बार ट्राई करके देख लो जम रहा है क्या। जिसने ट्राई कर लिया उसको सब समझेगा आगे। एटलीस्ट लैपटॉप पे जो पढ़ा है एक बार जरूर टाइप करना, एक बार देखना जमता है क्या, मुझे जम गया समझ लो हो गया। जरूरी है बहुत, नहीं भी जम रहा है तो भी किया ना प्रैक्टिस, वो बहुत है, प्रैक्टिस जरूरी है। चलो फिर बाय सबको। वीएस कोड में नहीं अभी पढ़ाऊँगा मैं, वो टफ जाता है बच्चों को, बाद में बात करूँगा उसके बारे में। चलो फिर बाय सबको।